दिल्ली, नोडा वा अन्य कुछ जनपदों के बाद अब गाजियाबाद में भी नाइट कर्फ्यू लागू कर दिया गया है। गाजियाबाद के जिलाधिगारी डॉक्टर अजय शंकर पांडे ने नाइट कर्फ्यू की घोशना करते हुए बताया कि पहले चरण में आज यानी ब्रियस्पतिवारात 10 बजे से सुबह 5 बजे तक रोजाना 17 अप्रेल तक नाइट कर्फ्यू लागू किया गया है। इसके बाद संक्रमण की मामलों की समिख्षा की जाएगी। अगर स्थिती काबू में नहीं रही तो नाइट कर्फ्यू 17 अप्रेल के बाद भी लागू हो सकता है। वहीं गाजियाबाद में सभी शिक्षण संस्थानों को भी 17 अप्रेल तक बंद किये जाने के आदेश दि वे यदावत खुले रहेंगे। बाकी बेसिक के स्कूल्स, माद्रमिक के स्कूल्स और उच शिक्षा की सभी शिक्षम संस्था हैं चाहे वो प्राइवेट छेतर की हो और चाहे वो गौर्मन्ट छेतर की हो सभी बंद रहें। जनपत गाजियाबाद में कोरोना संक्रमण को प्रभावशाली धन से नियंतुत करने के लिए रात्रिकाली निश्विधाग्या लागु करने का नढ़ने लिया गया है। ये आदेश आज रात इससे प्रभावी हो जाएंगे। इसका समय रात इस दस वजे से प्रातरकाल पात जेतर का रखा गया है।